Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में long skart ki cutting और stitching करना बताएंगे बिल्कुल आसान तरीके से। मैंने 3.5 मीटर का फैब्रिक लिया है। फैब्रिक आप कोई भी यूज कर सकते हैं। पहले इस फैब्रिक को ओपन कर लेंगे। फैब्रिक को टू लेयर में फोल्ड कर लिया है। ये ओपन साइड है और इसके दूसरी साइड फोल्डेड साइड है। अब इसमें से ये वाला कॉर्नर उठाएंगे और फैब्रिक को ट्रायंगल की शेप में फोर लेयर में फोल्ड कर लेंगे। फैब्रिक को चारों तरफ से सेट कर लेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लिया। इसका एक साइड फोल्डेड साइड है और दूसरी साइड ओपन साइड है। अब skirt की मार्किंग करेंगे। जैसे हिप साइज है फोर्टी इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो टेन इंच आएगा। टू इंच की लूजिंग करेंगे तो यहाँ पर ट्वेल्व इंच पर मार्किंग कर लेंगे। अब कॉर्नर पर टेप रखेंगे। कॉर्नर से और मार्किंग तक इसकी लेंथ फोर्टीन इंच है। कॉर्नर पर टेप को फिक्स रखेंगे और फोर्टीन इंच पर राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। अब सारे पॉइंटों को मिला लेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब long skart की लेंथ की मार्किंग करेंगे। जैसे skirt की रेडी लेंथ है thirty six inch, one point five inch minus कर देंगे। इसमें बेल्ट लगाएंगे अलग से तो थर्टी फोर पॉइंट फाइव इंच बचेगा। प्लस वन पॉइंट फाइव इंच करेंगे मार्जिन के लिए। एक इंच बॉटम की साइड से फोल्ड हो जाएगा और आधा इंच कमर की साइड से फोल्ड हो जाएगा। तो skirt की रेडी लेंथ थर्टी सिक्स इंच पर मार्किंग कर लेंगे। इस मार्किंग पर टेप रखेंगे और skirt की लेंथ थर्टी सिक्स इंच पर मार्किंग कर लेंगे। इस मार्किंग पर टेप रखते जाएंगे और थर्टी सिक्स इंच पर मार्किंग करते जाएंगे। इस तरीके से जब हम मार्किंग करेंगे तो skirt की लेंथ चारों तरफ से बराबर रहेगी, कहीं से भी छोटी बड़ी नहीं होगी। अब सारे पॉइंटों को मिला देंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। long skart की दोनों मार्किंग कर ली है। अब दोनों मार्किंग से एज it is इसकी cutting कर देंगे। पहले यहाँ से इसकी cutting करेंगे। अब दूसरी मार्किंग से इसकी cutting कर देंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज it is इसकी cutting कर देंगे। दोनों साइड से skirt की cutting कर ली है। अब साइड से बचे हुए फैब्रिक को निकाल देंगे। बचे हुए फैब्रिक में से बेल्ट की cutting करेंगे। अब skirt को ओपन करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था तो skirt के फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट दोनों की एक साथ cutting कर ली है। अब बेल्ट की cutting करेंगे। बेल्ट की विड्थ फोर इंच ले ली है। इसको इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। दोनों साइड से हाफ हाफ इंच सिलाई में चला जाएगा और वन पॉइंट फाइव इंच की बेल्ट बच जाएगी। इसको skirt पर अटैच कर लेंगे। बेल्ट के फैब्रिक को टू लेयर में फोल्ड कर लिया है।
और इसकी लेंथ 25 इंच ले ली है। जो भी एक्स्ट्रा इसमें से फैब्रिक बचेगा बेल्ट अटैच करने के बाद उसको कट कर देंगे। long skart ki cutting कंप्लीट कर ली है। अब इसकी stitching करना बताएंगे। skart के एक पार्ट को राइट साइड से रख लिया है। अब इसके ऊपर दूसरा पार्ट रखेंगे उल्टी साइड से, यानी दोनों पार्ट को एक दूसरे की राइट साइड से फेस करते हुए रख लेंगे। दोनों के कॉर्नर को कॉर्नर से मिला लेंगे और हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। सेम तरीके से दूसरी साइड से भी दोनों पार्ट को अटैच कर लेंगे और सिलाई लगा देंगे। skart के दोनों साइड से दोनों पार्ट को सिलाई लगाकर अटैच कर लिया है। skart को राइट साइड से रख लिया है। अब इसके ऊपर बेल्ट अटैच करेंगे। बेल्ट को इसके ऊपर उल्टी साइड से रखेंगे। इस तरीके से बेल्ट के फैब्रिक को टर्न करते जाएंगे और skart के ऊपर अटैच करते जाएंगे और एक्स्ट्रा बेल्ट के फैब्रिक को कट कर देंगे। skart के ऊपर बेल्ट को अटैच कर लिया है। बेल्ट को राइट साइड से टर्न कर लिया है। अब बेल्ट को फोल्ड करेंगे। जो इस सिलाई वाला पार्ट है उसको अंदर की तरफ डालेंगे। उसके बाद हाफ इंच फोल्ड करेंगे। उसके बाद 1.5 इंच फोल्ड करेंगे। चारों तरफ से इसी तरीके से फोल्ड कर लेंगे और 2 या 3 इंच फैब्रिक ओपन छोड़ देंगे। उसमें से इलास्टिक इंसर्ट करेंगे। बेल्ट के ऊपर सिलाई लगा दी है फिनिशिंग के साथ। 2 या 3 इंच का फैब्रिक ओपन रखा है, इसमें से इलास्टिक इंसर्ट कर लेंगे। मैंने ये इलास्टिक ले लिया है। इलास्टिक को सेंटर से फोल्ड कर लिया है। इलास्टिक को 2 लेयर में फोल्ड करने के बाद इसकी लेंथ 14 इंच ले ली है। सेफ्टी पिन की हेल्प से इलास्टिक को बेल्ट के अंदर इंसर्ट कर देंगे। एक साइड से बेल्ट के अंदर इलास्टिक को डाल देंगे और दूसरी साइड से इलास्टिक को निकाल देंगे। दूसरी साइड से इलास्टिक को निकाल लिया है। अब इसमें से सेफ्टी पिन को निकाल लेंगे। अब दोनों इलास्टिक के कॉर्नर को एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और इसके ऊपर 3 से 4 सिलाई लगाकर इसको लॉक कर देंगे। दोनों इलास्टिक के ऊपर सिलाई लगा ली है। अब इस इलास्टिक को अंदर की तरफ इंसर्ट कर देंगे और जो फैब्रिक ओपन रखा था उसके ऊपर सिलाई लगा देंगे इलास्टिक को बचाकर। फैब्रिक के ऊपर सिलाई लगा दी है। अब इसको 3 से 4 बार खींच लेंगे जिससे चारों तरफ बिट्स बराबर आ जाएंगी। अब इस इलास्टिक में 1 या 2 सिलाइयाँ और लगा देंगे फिनिशिंग के साथ। इलास्टिक में 2 सिलाइयाँ और लगा दी हैं और फाइनली इलास्टिक फिनिशिंग के साथ डल गया है long skart में। अब skart को बॉटम साइड से फोल्ड करेंगे। पहले हाफ इंच फोल्ड करेंगे, उसके बाद एक बार और हाफ इंच फोल्ड कर लेंगे। चारों तरफ से इसी तरीके से फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। skart को बॉटम साइड से फोल्ड करके फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा दी है और फाइनली long skart बनके रेडी हो गई है। फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप किसी भी साइज़ के skart ki cutting और stitching कर सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। अगर आपको कहीं पर भी कोई भी डाउट है तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूंगी। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।